Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग जीके जीएस के, ठीक है, जीके और जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है, जो कि हम टॉप 25 प्रश्न जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सबसे अधिक बार रिपीट हुए हैं, ठीक है। ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सम्मिलित किया गया जो कि 2024 में पूछे गए हैं। ओके, तो चलिए वीडियो में आगे तरफ बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। देखिए, पहला प्रश्न है कि गर्भाशय, आंख की पुतली और श्वास नली में किस प्रकार की पेशियां होती है। ठीक है, बात की जाए गर्भाशय, आंख की पुतली और श्वास नली में किस टाइप की पेशियां होती है, तो याद रखिएगा इसका सही जवाब होगा आरेखित पेशियां या फिर चिकनी पेशियां। ठीक है, ये दो टाइप की या फिर दो, दोनों एक ही टाइप की पेशी है। इसका नाम दो दो होते हैं, आरेखित पेशी और चिकनी पेशी। यही पेशियां जो है गर्भाशय में पाई जाती हैं, आंख की पुतलियों में पाई जाती है और श्वास नली में भी पाई जाती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हम्म, आंदोलन शुरू करने के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के खाली स्थान सत्र में भारत छोड़ो संकल्प यानी कि क्वाइट इंडिया रिवॉल्यूशन को अनुमोदित किया गया था। जो क्वाइट इंडिया रिवॉल्यूशन या फिर भारत छोड़ो सत, जो संकल्प था या सत्याग्रह था, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में अनुमोदित किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा बॉम्बे अधिवेशन में। किस अधिवेशन में याद रखिएगा, बॉम्बे अधिवेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर टू जो है सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला है, उस मुगल बादशाह की पहचान करें जिसे उसको उसके बेटों के बीच हुए उत्तराधिकार के युद्ध के बाद आगरा में जीवन भर के लिए कैद कर दिया गया था। ठीक है, कौन से मुगल बादशाह के साथ ऐसा हुआ था कि उसके बेटों ने उत्तराधिकार के लिए जो भी अगला राजा बनेगा उसके युद्ध के बाद उसको जीवन भर के लिए आगरा में कैद किया। कहाँ कैद किया था? आगरा में। ध्यान दीजिएगा, आगरा में। तो इसका सही जवाब होगा शाहजहां। ठीक है, शाहजहां की मृत्यु के शाहजहां के बाद उनके उत्तराधिकारी के लिए उनके बेटों के बीच लड़ाई हुआ। बाद में क्या किया गया कि शाहजहां को जीवन भर के लिए आगरा में कैद कर दिया गया। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, अगला सवाल ये पॉलिटिकल साइंस से है। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा का कार्यकाल खाली स्थान तक के लिए बढ़ाया जा सकता है, कितनी अवधि के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये सवाल है। तो इसका सही जवाब होगा एक बार में एक वर्ष के लिए मैक्सिमम हम लोग बढ़ा सकते हैं। कितना? एक वर्ष मैक्सिमम।
ठीक है, एक वर्ष मैक्सिमम। ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बोनालू, कौन सा उत्सव बोनालू उत्सव से संबंधित है? तो बोनालू उत्सव से कौन सा राज्य संबंधित है? तो याद रखिएगा पहले ये हैदराबाद में होता था, अब तेलंगाना के अंतर्गत होता है। ठीक है, पहले इसका नाम तेलंगाना हैदराबाद था, तेलंगाना। ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, किस असमिया कलाकार को सुधाकंठ, सुधाकंठ कहा जाता है? सुधा का मतलब क्या होता है? अमृत। ठीक है, सुधाकंठ कहा जाता है। तो याद रखिएगा इसका सही जवाब होगा भूपेन हजारिका। ठीक है, भूपेन हजारिका को सुधाकंठ कहा जाता है। इनके नाम पर बहुत सारे हमारे यहाँ क्या है, ब्रिज है, ब्रिज या फिर पुल, याद रखिए पुल हो गया, टनल हो गया, हमारे यहाँ भूपेन हजारिका के नाम पर है। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल है, फरवरी 2023 में, कब? फरवरी 2023 में किस उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि विदेशी नागरिक भी घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के अंतर्गत भारतीय अदालतों में न्याय हेतु आवेदन कर सकते हैं, और यह भी कहा कि ऐसे मामलों में महिला के निवास संबंधी तथ्य अनावश्यक नहीं है, यानी कोई जरूरी नहीं कि महिला के निवास संबंधी प्रूफ हो ही तभी केस वो कर सकती है इंडिया में। ठीक है, तो विदेशी नागरिकों नागरिकों के लिए इस टाइप का जो घरेलू हिंसा अधिनियम है वो भी लागू होता है। ये किस कोर्ट ने फरवरी 2023 में ये फैसला सुनाया था? ये फैसला सुनाया गया है मद्रास हाईकोर्ट यानी कि चेन्नई के द्वारा। मद्रास हाईकोर्ट, मद्रास जो है चेन्नई का पुराना नाम है। ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, देखिए 2005 में खाली स्थान के लिए सुरेश तेंदुलकर समिति का गठन किया गया था। किसके लिए सुरेश तेंदुलकर, सुरेश तेंदुलकर समिति जो है किससे जुड़ा हुआ था? तो याद रखिए सुरेश तेंदुलकर समिति जो है ये जुड़ा हुआ है गरीबी के अनुमान से। ठीक है, गरीबी के एस्टिमेट करने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है और काफी बार रिपीट हुआ है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद अपनी नाइटहुड की उपाधि, किसकी? नाइटहुड की उपाधि को त्याग दिया था। किसने लौटा दिया था नाइटहुड, नाइटहुड की उपाधि? याद रखिएगा ये थे कलाकार रविन्द्रनाथ टैगोर। ठीक है, जो बहुत बड़े बंगाल के या फिर इंडिया के कह लीजिए बहुत बड़े उस टाइम के आदमी थे, मतलब कि कवि थे, ये कवि थे। ठीक है, और इन्होंने शांति निकेतन की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? शांति निकेतन, ठीक है, शांति निकेतन की स्थापना की थी, जो कि वर्तमान में भी संचालित हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, हम्म, ये इंपॉर्टेंट है। एक ऐसे कारक की पहचान करें जो समुद्री जल का तापमान निर्धारित नहीं करता है। नहीं की बात हो रही है, नहीं करता है, तो कौन सा कारक है जो समुद्री जल का तापमान जो है, टेम्परेचर ऑफ ओशियन वाटर को डिपेंड को नहीं इफेक्ट करता है? तो याद रखिएगा यह है देशांतर। देशांतर से किसी भी समुद्री जल के तापमान पर कोई असर नहीं पड़ता। ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हम्म, वर्ष 1904 में भारत में पहला सीमेंट संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? भारत में पहला सीमेंट संयंत्र था, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन जो है इसका सही जवाब होगा चेन्नई, यानी कि उस टाइम का मद्रास। ठीक है, मद्रास या चेन्नई जो भी आए आपको ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। यहाँ चेन्नई भी सही है, मद्रास भी सही है। उस टाइम में इसका नाम मद्रास था, अभी भी प्रेजेंट में नाम चेन्नई है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, निम्नलिखित में से तेल क्षेत्रों का कौन सा समूह असम में स्थित है? असम में कहाँ पे तेल निकाला जाता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? थ्री, डिगबोई और नहरकटिया। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। और डिगबोई जो है फेमस है असम तेल निकालने के लिए। इसका तेल कहाँ रिफाइंड होता है, कभी कभी क्वेश्चन पूछे तो जो याद रखिएगा, तो जो डिगबोई से तेल निकाला जाता है वो बिहार के बरौनी, कहाँ? बरौनी में प्यूरिफाई किया जाता है। ठीक है, बरौनी में प्यूरिफाई होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, भारत का संघीय न्यायालय खाली स्थान के अधिनियम द्वारा दिल्ली में स्थापित किया गया था। किस अधिनियम के द्वारा दिल्ली में स्थापित किया गया था भारत का संघीय न्यायालय? पहले कहाँ था, याद रखिए, पहले कहाँ था? कलकत्ता में था संघीय न्यायालय, क्योंकि कलकत्ता ही कैपिटल थी। जब दिल्ली को कैपिटल बनाया गया, दिल्ली को राजधानी बनाया गया, तो वहां पर इसे स्थापित किया गया था। किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? ये किया गया था अधिनियम 1935। ठीक है, 1935 अधिनियम के तहत इसे दिल्ली में स्थानांतरित किया गया था। ऑप्शन नंबर चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, कार्बन समूह में कौन सा उपधातु रासायनिक रूप से अपने समूह पड़ोसियों टीन और सिलिकॉन के समान है? ठीक है, कौन सा उपधातु है जो रासायनिक रूप से टीन और सिलिकॉन के समान है? तो याद रखिएगा जर्मेनियम। ठीक है, जेड आर, जर्मेनियम जो है ये टीन और सिलिकॉन के समान होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राज्य के नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित नहीं है? नहीं की बात हो रही है, तो ये सिद्धांत न्याय संगत है, ये जो है गलत है, यही सही होगा हमारा ऑप्शन नंबर वन सही होगा, क्योंकि जो ये सिद्धांत होते हैं नीति निर्देशक तत्व, तो इसे हम लोग न्याय संगत नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इनके लिए हम लोग न्यायालय में नहीं जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर वन हमारा सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सितंबर 2023 में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पीएमयूवाई को कितने वर्षों के लिए बढ़ाने की मंजूरी दी है? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जिसमें गैस सिलेंडर क्या दिया जाता है, गैस सिलेंडर दिया जाता है, ठीक है, ये गैस कनेक्शन दिया जाता है, उसको कितने वर्षों के लिए बढ़ाने का मंजूरी दी है? तो ये तीन वर्षों के लिए बढ़ाया गया। ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, जनसंख्या के घनत्व को मानव और खाली स्थान के बीच अशोधित के रूप में जाना जाता है। जनसंख्या के घनत्व को क्या माना जाता है? देखिए, जनसंख्या के घनत्व को माना जाता है मानव और भूमि, ठीक है, कितने लोग और कितनी जमीन है उसके बीच का रेशियो माना जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, एशियाई खेलों को खाली स्थान के रूप में भी जाना जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछता है एशियाई खेल, तो एशियाई खेलों को माना जाना जाता है एशियाड के रूप में। ऑप्शन नंबर फोर सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हाँ कभी कभी देखिए राष्ट्रमंडल खेल पूछ देता है। राष्ट्रमंडल खेल किसको बोलते हैं? इसको बोलते हैं कॉमनवेल्थ गेम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने दक्षिण एशिया वितरण उपयोगिता network S A D U N S A D U N South Asia distribution उपयोगिता यूटिलाइजेशन नेटवर्क लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य दक्षिण एशिया में उपयोगिता के वितरण का आधुनिकीकरण करना है। ये जो योजना है ये किस मंत्रालय ने भारत का लॉन्च किया है? तो याद रखिएगा ये लॉन्च किया गया है विद्युत मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। आगे बढ़ते हैं, राजस्थानी वास्तुकला को किस नाम से भी जाना जाता है? तो राजस्थानी वास्तुकला को और किस नाम से जाना जाता है? इसे जाना जाना जाता है मारो गुर्जर के नाम से। ऑप्शन नंबर चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास जॉर्ज ऑरवेल द्वारा लिखा गया है? जॉर्ज ऑरवेल एक फेमस राइटर हैं जिनके द्वारा कौन सा उपन्यास लिखा गया है? इनके द्वारा लिखा गया है एनिमल फार्म। ठीक है, ये फॉर्म नहीं है, फार्म है। ठीक है, एनिमल फार्म ये लिखा गया, ऑप्शन नंबर चार सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है कालिदास खालिस्तान के दरबार में एक प्रसिद्ध कवि थे। कालिदास किसके दरबार के कवि थे? याद रखिएगा कालिदास जो थे ये चंद्रगुप्त टू के टाइम में उनके कवि थे। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है देखिए अलारिपु जातिस्वरम शब्दम वर्णम तिल्लाना भारत के निम्नलिखित शास्त्रीय नृत्य शैलियों में से किस शैली के नियमित प्रतिरूप हैं? तो ये सब किसके हैं प्रतिरूप? तो याद रखिए भारतनाट्यम के प्रतिरूप है। ऑप्शन नंबर एक सही होगा। अगला है किसे कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? यह कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि ऑप्शन नंबर एक सही होगा। देखिए एक सवाल आखिरी है, बुल्स आई, बुल्स आई शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किस खेल में होता है? तो बुल्स आई जो है इसके लिए ध्यान दीजिएगा, ये हमेशा निशानेबाजी का वर्ड है। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। ठीक है फ्रेंड, आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए इसी टाइप और वीडियो के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो जय हिंद जय भारत, अपने ख्याल रखिए and finally thanks for watching.